आम अलेकुम ट्वारीवन, I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे, आप देख रहे हो जेके स्टीडी पॉइंट और इसी डिवी में हम डिसकस करेंगे जुमाइन कश्मीर के कुछ नए जॉब्स के बारे में हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करना, इसके अलाव मैं आपको बता देता हूँ, कि आप मरस्त वाट्सप टेलिग्राम पर जुड़ सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जॉइन जरूर करना, बाकि जतना हो सके इस वी किषमी रिवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से आई है, यहां पर आप देख सकते हो, सबसे पहले अगर हम नोटिफिकेशन के डेट के बात करेंगे, तो 13-11-2024, तो कुछ दिन पहले यह नोटिफिकेशन आई है, इस नोटिफिकेशन के सब्जक्ट के अगर हम बात करें यहां पर आप देख सकते हो, सबस्क्राइब के सबस्क्राइब करेंगे, तो यहां पर आपको दो चीज़ें कनफरम हो जाएंगी, नाइव तैसलदार की सिलेक्टिके से हो जाएगी, कितनी जो वेकंशीज है, वो जेके सब्सक्राइब कर दी गई है, उसके रिगारणिंग qualification के regarding discuss करेंगे और इसके लिए अगर आपको prepare करना होगा वो किस तरीके से आपको करना है उसके regarding भी हम discuss करेंगे और जो official notification JKSSB की तरफ से आने वाली है इस recruitment के लिए वो कब तक आ जाएगी तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले अगर हम बात करेंगे पोस के regarding तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें total जो पोस है वो 58 है लेकिन यहाँ पे जो 58 पोस है इसमें 38, 20 लिखा गया है जहां तक मैं इस चीज़ को समझ रहा हूँ कि 38 vacancies कश्मीर के लिए रहेंगी और 20 vacancies जुमों के लिए रहेंगी बाकी जब notification आएगी reunion department के तरफ से जब इसको clear कर दिया जाएगा जैके SSB को और उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ category wise यह post निकाले जाएंगे district wise भी हो सकता है तो वो आपको notification को देखने के बाद पता चल जाएगा इसके अलावा यहाँ पे मैं आपको बता दीता हूँ इसमें कुछ चीजे लिखी गई है इभो दा Selection of the eligible candidates आगने इस their sad posts in the department on merit based इसके लिए एक्जाम होता है यहाँ पे merit based लिखा गया है लेकिन जो merit है वो आपका exam का देखा जाएगा इसके लिए आपका confirm JKSSB की तरफ से exam होगा और यहाँ पे अगर हम eligibility की बात करेंगे तो मैं आपको बतातीता हूँ अगर आपको JKSSB में नए अपतेसलदार पोस्ट के लिए apply करना होगा इसके लिए eligibility की बात करेंगे सबसे पहले आपकी age 18 पलस होनी चाहिए इसके अलावा यहाँ पे आप domicile आप जेंड के होनी चाहिए इसके अलावा आपके पास graduation pass होना चाहिए graduation pass candidates के लिए recruitment रहेगी वही सिर्फ apply कर सकते हैं इसके अलावा जो rules रखे जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हो s.0176 of 2024 532024 के तहत जो reservation rules बनाए गए है reservation policies में नई apply होगी आपको आरड ही पता होगा st2 और st1 introduced किया गया था और open minute के लिए seats काम कर दी गई तो उसी के हिसाब से इसका एक framework बनाए जाएगा एक table बनाए जाएगा और उसमें इन vacancies को fill किया जाएगा यहाँ पे मैं बात करा था education qualification की तो education qualification graduation पास रहेगी और special reference यहाँ पे अर्दू को दी जाएगी अगर अर्दू आपका strong है तो आपको यह job 100% मिल जाएगा तो आपका जो exam होगा वो objective based होगा लगबग आपको 100 questions पूछे जाएगे यह तो आपको मैं अभी बता रहा हूँ जो पहले notifications आई थी आप change भी हो सकता है तो फिलाल आप 100 objectives रख सकते हो और 20 mark शायद आपके और धुक्ये होंगे वो पता चल जाएगा जब notification आईगी मैं आपको बता दूँगा अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे syllabus की तो मैं आपको बता देता हूँ पहले भी नाइव तैसलदार के लिए post आये थे यहाँ पे अगर हम पठफारी post की बात करेंगी वो आये थे तो वो syllabus आप अभी पढ़ सकती हो क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ लगबक 70% syllabus सेयम होता है तो syllabus को आप prepare कीजिए अगर आप सोच रहें कि इस notification में हम application फारम बारेंगे तो आज से ही इस पर आप काम कीजिए क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ यह notification within week आपको देखने को मिल जाएगी इसके लिए जल्दी ही जल्दी notification निकाली जाएगी 2025 आने से पहले ही यह notification आएगी आपको confirm बता देता हूँ आपको यह notification इस मन्थ या दसमबर में confirm देखने को मिल जाएगी यह post confirm आने वाले है क्योंकि इनके लिए already order भी issue हो गया है तो obviously इस recruitment का wait मत कीजे आप पहले से ही prepare कीजे और यहाँ पर यह post confirm हो गया है और यह post confirm आ जाएगे क्योंकि यहाँ पर आप government order भी देख सकते हो संजी कुमार का इस तरी किसे यह जो copy है यह कोई fake copy नहीं है यह original है क्योंकि से उतोबिक साथ तबता के लिया लाह भीस